ऐसे जब 20 साल पहले में खड़ा हुआ था ऐसे किसी ओफिस में जाके तो मुझसे पूछा गया था कि क्या है किसी डिरेक्टर के असिस्टन ने पूछा था क्या है मैंने कि अक्टर है बुले दिखने से तो लगते नहीं हो अक्टर हो तो क्या होता था कि इंडिस्टिय में हमेशा ये चलन था कि एक्टर हीरो जो होता हूँ छे फुटका होता और गोरा होता है और लंबा चोड़ा बल्ले चल्ले होता है मतलब हम तो बस ऐसे ही चले गए थे हैं ऐसा समझता था वो और शिप्रम ये आपको यकिन दिलाना चाहता हूँ इस चीज का कि मेरे खुद के रिष्टेदारों ने भी जब मैंने उनसे इच्छा जाहिरी की कि मैं आक्टर बनना चाहता हूँ तो उन्होंने भी मुझे डी-मॉरलाइज किया कि पहले शकल तो देख ले अपने क्योंकि पांच फूट का छोटा पतला दूबला सा आदमी काला कलूटा मुझे फूट को पता नहीं था कि इंडिस्टी में मेरा क्या हाल होगा बट एक जित थी एक जित थी और हजारों लाखों मनलब सालों साल से इंडिस्टी में सिर्फ यही चलन था कि actor तो hero तो जो है ऐसा होता है लेकिन सब odd situations के बावजूद भी गए लेकिन एक चीज मेरे दिमाग में थी कि जो सब कर रहे हैं वो नहीं करना है तो अलग क्या करूँ अलग क्या होना चाहिए उसके लिए training की ज़रूरत थी जो मैंने national school of drama में आके training ली तीन साल मैंने acting की पढ़ाई की वहाँ पे और अपनी एक craft के बारे में समझा के एक्चुली इस personality में अगर मैं लोगों को impress करना चाहता हूँ उसके लिए education की बहुत ज़रूरत है या जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें craft उसका expert होना बहुत ज़रूरी होता है ऐसे हावा में नहीं के जैसा पहले होता था आरे यार तो तो बहुत खुबसूरत दिखता फिल्मों में जाके काम करना शुरू कर दे ऐसा नहीं किसी चीज को बारी की से जानना उसके लिए training की experts की experience की ज़रूरत होती है तो मैंने training ली national school of drama से और 2000 में मैं पहुँचके मुंबई मुंबई पहुँचने के बाद जब हम किसी office में जाते थे I think उससे पहले challenge नहीं था बिल्कुल भी हम लोग गए जैसे मैंने बताया कि office में खड़ोगे भाई हम actor है काम दोगे क्या तो बने पहले हुलिया तो देखा पना तू तो ये हर बार सुनने के लिए मिलता था और वो बात भी सही थी क्योंकि उससे पहले कभी कोई आपने देखा नहीं होगा कोई इतना बड़ा कोई इतनी सी personality का 5-4 change का अदमी पतला दूबला सा मरियल सा कि कभी ये इस तरह के लोग actor भी बन सकते हैं हीरो भी बन सकते हैं स्टार भी बन सकते हैं ऐसे चलन था ही नहीं मैं confident था because of my training मैंने training ली थी और अपनी craft के बारे में बहुत अच्छे से जानता था मैं और इस चीज का सिर्फ confidence था मुझे कि आज नहीं तो कल कल नहीं तो परसो या 10 साल या 20 साल या 30 साल 30 साल के बाद number ज़रूर आएगा मेरा मैंने मैंने कभी भी अपने को target नहीं किया target नहीं दिया मैंने कि अगर 2 साल try करके देखता हूं उसमें अगर हो गया तो ठीक है वरना कोई दूसरा field अपना लूँगा ऐसा कभी नहीं जिस चीज का passion होता है जजबा होता है अगर आप दिल से चालो ना तो पूरी दुनिया जुख जाती है उसके उपर उसको पूरा करने के लिए पूरी काइनात काइनात एक हो जाती है कि इस आदमी के जिद के लिए इस आदमी के जिद के आगे जुखना पड़ेगा और पूरी दुनिया जुखती है आपकी जिद के आगे लेकिन आपको जिद्धी होना पड़ता है आपको बहुत सारे sacrifice भी करने पड़ते है क्योंकि ये आपने चाहा है परिक्षा देनी पड़ती है आपको जितना बड़ा इमतहान होगा उतनी बड़ी परिक्षा भी देनी पड़ेगी आसान काम नहीं है छोटे छोटे टार्गेट बनाएंगे तो छोटे उमी निप्टारा हो जाएगा हमेशा अपने आपको टार्गेट बड़ा दो तो उसके लिए कि उसके लिए हमेशा अपने आपको अनकंफर्ट जोन में डालो कि जो पॉसिबल जो इंपॉसिबल है उसको पॉसिबल करने की शिद्दत पैशन आपके अंदर होने चाहिए वो हो जाता है आज जो दुनिया में इतने सारे एक्सपरिमेंट हुए है यह सिर्फ इसी बिना पर हुए है पागलपन के जरीए ही हुए है यह सारे एक्सपरिमेंट एक मैंने कहीं सुना था कि कि जब आप एक्सपरिमेंट करते हैं तो फैलियर भी होते हैं कई बार फैलियर होते हैं कोई एक एक्सपरिमेंट करने के लिए कोई एक चीज करने के लिए बहुत बार हमने भी जहलाया बहुत बार फैलियर हुए हम लोग लेकिन एट लिस्ट हमें इतने सारे फैलियर होने से इतने तरीके पता चेले कि इन तरीकों से सक्सिस नहीं मिल सकती फर एक्जामपल एडिसन ने जब बल्ब का विश्कार किया तो सो बार एक्सपरिमेंट किये अपनी जिंदगी में सो बार एक्सपरिमेंट करने के बाद जब उसको पता चला कि अरे फॉर्मूला के ये था बल्ब बनाने का तो एट लिस्ट उसको ये उसके साथ साथ उसको ये भी पता चला कि सो जो तरीके हैं सो तरीकों से बल्ब नहीं बनता ये भी पता चला उन फेलियर्स में उसको जब हम लोग मुंबई आए तो हमें मालूं था हमारे पास personality नहीं है हमारे पास back नहीं है यह हमारे father, दादा, पड़ दादा तो फिल्म डिस्टी में है नहीं हम ही है तो हमें क्या करने चाहिए इसलिए लोगों के बीच में घुसे रहते थे आम लोगों के बीच में घुसे रहते थे उनका experience सुनते थे, उनको observe करते थे तो I think मेरे पास 15 साल तक 10 साल, 10-12 साल तक कोई काम नहीं था जैसे आपने बताया कि बहुत ही 10-10 सेकेंड के रोल करके घर में आके बढ़ जा तो पूरे साल खाली बैटे रहते थे हम लोग लेकिन एक चीज थी कि लोगों के बीच में रहते थे लोगों के बीच में रहने से ये एहसास हुआ हमें के तरह तरह के लोग हैं लेकिन हमारी इंडिस्टी में सिर्फ एकी तरह की एक्टिंग होती है हजारों करोडों लोग हैं इस दुनिया में लेकिन एक्टिंग सिर्फ एकी तरीके से होती है हमारे हाँ तो मुझे लगा यार ही मैं तो ट्रेन भी हूँ मुझसे अपनी आर्ट भी आती है और हजारों लोगों को मैं अब्जर्ब भी कर रहा हूँ तो ये तो सबसे अच्छा सूत रहे हैं ये तो इससे तो मैं बहुत कुछ कर जाऊँगा तो जब ये सूत पता चला मुझे के अब मैं ये जो हजारों लोगों को मैंने अब्जर्ब किया है अब जब भी मुझे कोई रोल मिलेगा उनी में से वो एक इंसान होगा उसी में फैजल खान होगा उसी में माजूमदार साब होगे तो इस तरह के ये कब हुआ जब मैंने लोगों हमने लोगों को अब्जर्ब करना शुरू किया लोगों के बीच में रहे मैं पंद्रा साल के बाद जो मेरी लाइफ थी जिसमें खाने तक को नहीं मिलता था आप fortunate अपने आपको समझने लगा था कि thank God कि मुझे ऐसे ऐसे लोगों के बीच में मुझे रहने का मौका मिला तो कभी भी I think मुझे लगता है कि कभी भी जब आप struggle कर रहो होता है न वो एक मौका होता आपके पास वो एक चांस होता है आपके पास कि कैसे उस उसमें आप अपना observation experience जब आपको काम मिलेगा वो उसमें लगाएंगे आप तो मेरी लाइफ बहुत ही आज जब मैं सोचता हूँ कि यार ये तो बहुत ही अच्छा हुआ तो जो पंदरा दस बारा साल मैंने बिना काम के गुजारे जो लोगों के बीच में रहा था हमें आज वो काम मारा है मेरे जहां जबा सोच के कैरेक्टर मिलता है तो आदमी इसलिए करता है उनसे कि उनको लगता है कि यार ये तो मेरे पोडोस का ये बंदा मैंने देखें इस तरह के लोग आई तिंग यही हमारी सबसे बड़ी जीत है एस अन एक्टर अपकोस इस्टेगल में बहुत सारी चीज़े सेक्रिफाइस करनी पड़ती है क्योंकि खुजली आपको हुई है आप ही को मिटानी पड़ेगी आप जो आप है वो आपने बनना चाहा था और अगर डिसपॉइंटमेंट आ रहे हैं तो आप तो कंप्लेंट भी नहीं कर सकते क्योंकि आप ही ने चाहा था ये बनना तो बस यही था कि दस बारा साल तक मैंने सोचा था 10-12 साल जब स्ट्रगल हो गए तो मैरे बहुत जादा वो भी हुआ कि आर छोड़के चले जाते हैं कुछ काम मिलनी रहा है क्या हो रहा है कुछ पता नहीं डो मिल पाएगा या ने मिल पाएगा फिर यह होता था कि नहीं मेरी मदर जो है ना एक लेटर लिखके लिखती थी मुझे तक मोबाल लुबाई नहीं आये थे पेजर आये थे तो पेजर यहां पर लगा के चलते थे हम लोग जब उनको मालूम हो जाता था कि बंदा जो है ना थोड़ा सा फ्रस्टिशन में है और डिप्रेशन में है क्योंकि काम नहीं मिलगा तो मेरी मान मुझे एक लेटर लिखती थी तो उसको लिखती थी कि लिखने के बाद एक लास्ट में लिखती थी कि बारा साल में कछरे के दिन भी बदलते हैं तू तो इनसान तू तेरा दिन भी बदलेगा तो उन सब चीजों को देखके कोई एक शेर कोई एक कोटेशन कोई इस तरह की जो मोटिवेशन मोटिवेट करती है जो लाइनस आपको उनका रहना उन पर बिलीब करना बहुत जरूरी होता है क्योंकि वही चीज़ आपको मोटिवेट करती है आगे बढ़ाने के लिए और जिब खराब वक्त होता आपको वो लाइनस वो पॉइम्स वो वो सारी चीज़ा आपको संबल देती है मजबूती देती है ताकत देती है और मैं जिस गाउं साय था डिस्टिक मुजब फरनेगर की छोटा सा गाउं था बढ़ाना जब आपने शुरुआत की थी महां पर जब मैं था महां पर महां पर लाइट भी नहीं थी एक गंटे के लिए रात में कभी आ गई या एक महिने के बाद हलका सार मुझ दिखा के चलिगी इस तरह की लाइट इस तरह होती थी वोई लैंप में पढ़ना है स्टार्ट किया लैंप तो छोटे से गाउं से आने के पावजू फिर दिली हमार दिली मतलब छोटा साथ उससे बड़ा शहर भी हमें ऐसा लगता था पतनी क्या है और डर लगता था मैं जब मुंबई में आया था तो मैं 15 दिन तो घर से बाहर ही नहीं निकला तो क्योंकि इतनी स्पीड देख रह इस शहर के साथ शाहेद हम इंडनीक बाएंगे विल्कुल भी तो इस तरह के डर थे लेकिन ऐसी जगह पर ऐसे जगहा पर आ गय intern to अप जाना भी मुश्किल था तो मुझा तो वापस नहीं जा सकते थे, वापस इसली नहीं जा सकते थे, वापस अगग चले गए, तो थेटर के जो मेरे दोस्त थे, वो बोलते हैं, कियो भाईगी, वापस आगे तुम भी, जैसे बहुत सारे लोग वापस आ रहे तुम भी वापस आ गए, 근데 बहुत आउ, ठीक है, गाउं थोड़े यह थी तुम्हारे स्टार बनने की, आक्टर बनने की, तो यह बहुत सारे डर थे, जिसकी वज़े से में अपने ना तो गाउं जाता था, ना जहां से ट्रेनिंग ली थी, दिल्ली से न मार जाता था, उन्हें जो भी है, मरना जीना मुंबई में ही होगा, रेबा सकसिस की, सकसिस अगर 30 साल बाद भी मिलेगी, उसके लिए भी मतलब तयार रहना चाहिए, सकसिस की कोई डेट नहीं होती, कोई तारिख नहीं होती, कोई टार्गेट नहीं होता कि इतने ही दुलों में मिल जाएगी, इनसान का काम होता है I think मुझे लगता है कि मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि लाइफ ना हमेशा अपने आपको लाइफ में पुश करते रहो और पैशन के साथ जिस भी आप काम में हो जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें पैशन, पैशन के साथ लगे रहना बहुत जरूरी होता है क्योंकि पैशन से क्या होता है, जिस भी आप फिल्ड में होते हैं, उसकी डिटेलिंग्स मिलनी शुरू होती है जैसे जब आप समंदर में देखते हैं, समंदर की जब गोता मारते नीचे जाते हैं, तो आपको एक धीरे धीरे बहुत कुछ दिखाये देना शुर। एसी आपका भी फिल्ड है, कोई भी हर फिल्ड ऐसे ही होता है, उसमें असीम संभावना ही होती है, इतनी पॉसिबिल्टियस होती है, कि सिर्फ अगर एक दरजी है, पैंट सीता है, एक हजार तरीकी के पैंट सी सकता है, अगर वो चाहे तो, अगर उसने नहीं चाहाँ, तो जो ट्रेंड चला रहा है, वो सीता जाएगा, एकन अगर उसने चाह लिया, कि मैं ऐसा कुछ, मैं ऐसा कुछ करता हूं, तो एक हजार त पॉस्पिलिटीज बहुत होती है और एक परफेक्शन होता है फर ग्सांपल जैसे हम लोग हम लोग उने ट्रेनिंग इसलिए लिए कि परफेक्शन आजा अपने काम पे जैसे एक मैंने एक्जांपल सुना था कि यह छोड़ी छोड़ी चीजे जो मैं बता रहा हूं यह चूक और पताते हैं कि एक बहुत और पतनी सच है जुटे मुझे नहीं उतना साथ नहीं मालूम पर ऐसे बहुत बड़े इंसान होई लेकिन वह पहले मोची से जूता सिथी था लेकिन जूता जहां से सीथे थे नहीं वहां से कभी फटता नहीं था बले दूसरी फट जाये लेकिन वहां से नहीं फटता था क्योंकि उसका पैशन था जूता सीना काम भले ही वह है वो लेकिन उस काम में भी उनका पैशन है तो इसी बज़े से उतने पॉपुलर होते चले गए यार जूता फटके लिगें ये जो परफेक्शन पैशन ये सारी चीज़ों तो यह आपका आगे बढ़ाती है बहुत आगे लिजाती है लेकिन उसके वही है कुछ चीजों का होना बाके बहुत ज़रूरी होता है फिर एक्सपीरियंस आपका आपकी नॉलिज जिसे मेरा मानना है कि मैं कभी मैं सॉरी त कॉछ नहीं ज़रूर tacklingноз ज़रूरूर को मेरे सामने आज तक मेरी मेरे सामने लगीली कोई चीज़ नहीं हुई कि मैं लगीली यहां तक पहुंच गया आज जो आप प्रोमो देख रहे थे जो क्लिपििंग्स देख रहे थे मेरी में लगीली मिपउचा हुए यहां पे बैने मैंने उसके लिए मैंने उसके लिए नॉलिज इकठी किया मैंने उसके लिए ट्रेनिंग लिए